Greninja जब से pokemon journeys में रिटर्न हुआ है, उसके बाद से ही Greninja की पॉपुलैरिटी और भी बढ़ गई है। कालोस में रिलीज के बाद से रिटर्न तक Greninja ने बहुत सी नई चीजें लर्न की है। आज मैं ऐसे ही Greninja के फाइव अचीवमेंट्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं नंबर फाइव के साथ। Greninja अपने स्पीड के लिए जाना जाता है। बॉन्ड इवॉल्व होने के बाद कालोस में कुछ ही पोकेमॉन्स ऐसे थे जो Greninja को स्पीड में टक्कर दे सकते थे। सॉयर के मेगा सेप्टाइल एंड एलान के मेगा चार्जर एक्स ने भी Greninja के स्पीड के सामने अपने घुटने टेक दिए थे। pokemon journeys के एपिसोड नंबर 108 में Greninja जब रिटर्न हुआ था तो उसकी स्पीड लाइटनिंग स्पीड से भी ज्यादा थी, वो भी अपने बेस फॉर्म में, जिसने बिना कोई अटैक परफॉर्म किए lucario को डोमिनेट किया था। अपने स्पीड की वजह से पलक झपकते ही lucario को डबल बीम्स को ओवरपावर कर दिया था। Number four, as we know कि Greninja जब अपने बॉन्ड फिनोमेना में होता है तब वो अपने सिग्नेचर अटैक water Shuriken की साइज को इंक्रीज कर सकता है। बट रिटर्न के बाद हमने देखा कि Greninja water Shuriken की साइज को बेस फॉर्म में भी बड़ा कर सकता है। We don't know about his full power in base. Number three, हमें पता है कि Greninja ऐश के साथ कनेक्ट होकर बॉन्ड फिनोमेना को एक्टिवेट कर सकता है, पर जब lucario जेलस होकर बैटल छोड़ के भाग जाता है तब Greninja उसके पीछे जाकर उसे अपने बॉन्ड पावर से Greninja lucario के साथ भी कनेक्ट हो जाता है। नंबर टू, Greninja अपने अल्टीमेट पावर के साथ मेगा lucario को अपना सिग्नेचर मूव ऑरा पावर की साइज को इंक्रीज करने की ट्रेनिंग देता है। एंड नंबर वन, जब भी lucario अपना जायंट ऑरा स्पीयर यूज करता है तब Greninja lucario के साथ कनेक्ट हो जाता है और Greninja को पता चल जाता है कि lucario अपना जायंट ऑरा स्पीयर यूज कर रहा है।